जो प्रश्न हमको दिया गया है वो है त्रिभुज ए बी सी की रचना कीजिए जबकि ए बी बराबर छह सेंटीमीटर, बी सी बराबर आठ सेंटीमीटर तथा सी ए बराबर चार सेंटीमीटर। हम एक रफली चित्र बना लेते हैं जिससे रचना करने में हमको आसानी होगी। हमने मान लिया ए है, बी है, सी है, तो ए बी का मान छह सेंटीमीटर, ये हमारा छह सेंटीमीटर हो गया, बी सी का मान आठ सेंटीमीटर हो गया और सी ए का मान चार सेंटीमीटर हो गया। यहां पर जो त्रिभुज की रचना की जा रही है उसमें त्रिभुज की तीनों भुजाएं दी गई है। तो सबसे पहले हम बी सी रेखाखंड खींच लेते हैं जिसकी लंबाई कितनी है, आठ सेंटीमीटर है। तो हम आठ सेंटीमीटर लंबाई का एक रेखाखंड खींच लेते हैं। अब क्या करना है, यहां से जो लंबाई जाएगी वो छह सेंटीमीटर जाएगी और यहां से लंबाई जाएगी चार सेंटीमीटर। यह हमारा बिंदु बी सी रेखाखंड हो गया, इसकी लंबाई हमारी आठ सेंटीमीटर है। अगला जो हम रेखाखंड खींचेंगे उसकी लंबाई हमको छह सेंटीमीटर चाहिए और यहां से जो चाप लगेगा वो लगभग चार सेंटीमीटर लगेगा, तो ये यहां के आसपास आएगा। तो ये हमने एक चाप लगाया यहां से ये। अब दूसरा चाप यहां से लगेगा, उसकी लंबाई हमको चार सेंटीमीटर लेनी है। बिंदु सी को केंद्र माना, केंद्र मानने का मतलब क्या है, प्रकाल की नोक यहां पर रखेंगे और एक चाप लगा दिया। तो ये दोनों चाप जहां पर काटेंगे इस वाले बिंदु को, कटान बिंदु को बी और सी से मिलाता हुआ रेखाखंड खींच देंगे, यानी इस ये हमारा बिंदु ए हो गया। तो अब ए को बी से और ए को सी से मिलाता हुआ रेखाखंड खींचेंगे तो यही हमारे त्रिभुज ए बी सी की रचना हो जाएगी। इस वाली भुजा की लंबाई छह सेंटीमीटर है और इस वाली भुजा की लंबाई चार सेंटीमीटर है। अब सवाल हमसे कह रहा है त्रिभुज ए बी सी की रचना कीजिए जबकि ए सी बराबर छह सेंटीमीटर, कोण ए बराबर साठ अंश तथा कोण सी बराबर पैंतालीस अंश। इसके पहले जो रचना की थी उसमें त्रिभुज की तीनों भुजाएं दी गई थी। अब यहां पर क्या है, एक रफली चित्र बना लेते हैं हम। कोण ए इसको मान लेते हैं और ये भुजा सी, ए बी सी ये हो गया हमारा। ए सी का मान छह सेंटीमीटर दिया गया है और ए और सी इसके अंत बिंदु से एक कोण साठ अंश का खींचना है और सी से पैंतालीस अंश का कोण खींचना है। तो पहले हम छह सेंटीमीटर लंबाई का रेखाखंड खींचेंगे, रेखाखंड के अंत बिंदु से एक साठ अंश का कोण बनाएंगे, दूसरे अंत बिंदु से एक पैंतालीस अंश का कोण बनाएंगे। ये दोनों जो रेखाखंड खींचेंगे, जो किरणें खींची जाएंगी वो कहीं पर मिलेंगी, तो वो हमारा बिंदु बी हो जाएगा। तो आइए रचना करते हैं। सेंटीमीटर लंबाई के रेखाखंड खींचते हैं।
इस रेखाखंड की लंबाई कितनी है? छह सेंटीमीटर। छह सेंटीमीटर लंबाई का हमने एक रेखाखंड ए सी खींचा। कितना खींचा? ए सी। अब हमें करना क्या है, इसके अंत बिंदु से बिंदु ए से साठ अंश का कोण बनाना है। तो साठ अंश का कोण बनाने के लिए हम प्रकाल की नोक को यहां पर रखा बिंदु ए पर और एक चाप लगाया। अब इस चाप ने इस रेखाखंड ए सी को जहां पर काटा उसको केंद्र माना। केंद्र मानने का अर्थ प्रकाल की नोक कहां रखेंगे? यहां पर रखेंगे, जहां पर चाप ने इस रेखाखंड को काटा। चाप को हमें बदलना नहीं है। और फिर हम एक चाप लगाएंगे तो ये जो कोण बनेगा हमारा साठ अंश का कोण बनेगा। तो हमने क्या किया, यहां पर इस कटान बिंदु को बिंदु ए से मिलाता हुआ रेखाखंड खींचेंगे। ये हमने एक रेखाखंड खींच दिया। अब क्या करेंगे, बिंदु सी पर पैंतालीस अंश का कोण बनाना है। तो आप कोणों की रचना के लिए मेरा वीडियो देख सकते हैं जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो सबसे पहले एक चाप लगाया, फिर यहां से एक चाप लगाया, पहला कोण साठ अंश का बनेगा। दूसरा कोण, दूसरा चाप लगाएंगे इसी के आगे से, तो वो हमारा एक सौ बीस अंश का बनेगा। साठ और एक सौ बीस का आधा कर देते हैं, यानी एक साठ से चाप लगाएंगे और दूसरा चाप हम एक सौ बीस अंश के कोण से लगाएंगे, तो ये जो कोण बनेगा वो नब्बे अंश का कोण बनेगा। अब क्या करेंगे, इस नब्बे अंश के कोण का आधा कर देंगे। ये जीरो और नब्बे का आधा पैंतालीस होगा, तो एक चाप हम नब्बे अंश के कोण से लगाएंगे और एक चाप जीरो अंश के कोण से लगाएंगे। ये दोनों चाप जहां पर काटेंगे तो वो बनने वाला कोण जो हमारा होगा वो पैंतालीस अंश का होगा। यहां पर ये काट रहे हैं, तो बिंदु सी से इससे होता हुआ रेखाखंड खींचेंगे। तो हमने क्या किया, एक रेखाखंड खींचा, तो ये दोनों रेखाखंड या दोनों किरणें जहां पर मिलती हैं, यहां पर मिली, तो ये वाला बिंदु हमारा हो गया बी। तो हमारा त्रिभुज ए बी सी की रचना हो गई। ये वाला कोण हमारा साठ अंश का है, ये वाला कोण हमारा पैंतालीस अंश का है। तो हम फिर वही प्रोसेस करते हैं, एक रफली चित्र बना लेते हैं। ए बी सी हमने मान लिया, आसानी रहती है ऐसा करने से, गलती होने की संभावना कम हो जाती है। ए बी सी, अब ए सी का मान चार दशमलव पांच सेंटीमीटर, ये ए सी जो भुजा है वो चार दशमलव पांच सेंटीमीटर की हो गई। बी सी का मान छह सेंटीमीटर हो गया और कोण सी, ये वाला जो कोण है वो साठ अंश का हो गया। यानी हम क्या करेंगे, पहले बी सी रेखाखंड खींचेंगे, उस पर साठ अंश का कोण बनाएंगे और जो रेखाखंड जाएगा उसमें चार दशमलव पांच सेंटीमीटर काट लेंगे, यानी जो किरण जाएगी उसमें चार पॉइंट पांच सेंटीमीटर काट लेंगे। तो आइए हल करते हैं इसको।
तो हमने क्या किया है, बी सी रेखाखंड खींचा जिसकी लंबाई कितनी है, छह सेंटीमीटर है। छह सेंटीमीटर लंबाई का एक रेखाखंड बी सी खींचा। ये देखिए ये लंबाई कितनी है, छह सेंटीमीटर। अब इससे एक चाप लगाया। साठ अंश के कोण की रचना कैसे की जाती है इसका आप वीडियो देख सकते हैं जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। बहुत सारे कोणों की रचना वहां पर दिखाई गई है। तो साठ अंश का कोण बनाते हैं तो ये चाप जो पहला चाप लगता है वो साठ अंश पर जाएगा। हमने क्या कि इसको मिलाता हुआ रेखाखंड खींचा, ये कटान बिंदु और रेखा के अंत बिंदु से, कटान बिंदु और रेखाखंड के अंत बिंदु से हमने एक रेखाखंड खींचा। अब ये जो लंबाई दी गई है वो चार दशमलव पांच सेंटीमीटर दी गई है। तो हम क्या करेंगे, चार दशमलव पांच सेंटीमीटर लंबा का रेखाखंड मापेंगे और यहां से एक चाप लगाएंगे बिंदु सी से। तो हमें एक बिंदु मिल गया। ये वाला जो बिंदु कहलाएगा ए कहलाएगा। अब इस वाले बिंदु से पी को मिलाता हुआ रेखाखंड खींचेंगे तो हमारे अभिष्ट त्रिभुज ए बी सी की रचना हो जाएगी। तो ये हमारा त्रिभुज ए बी सी बन गया। अब यहां पर दिया त्रिभुज ए बी सी की रचना कीजिए जबकि ए सी बराबर तेरह सेंटीमीटर, बी सी बराबर पांच सेंटीमीटर है और कोण बी बराबर हमारा नब्बे अंश दिया गया है, यानी कोण बी समकोण है। तो एक रफली चित्र बना लेते हैं, कोण बी समकोण है, इस तरह हमने बना लिया, ये कोण बी मान लिया, ये सी हो गया, ये ए हो गया। तो बी सी बराबर पांच सेंटीमीटर, ये पांच सेंटीमीटर हो गया, ये कोण हमारा नब्बे अंश हो गया, ए सी बराबर तेरह सेंटीमीटर, ये तेरह सेंटीमीटर हो गया। इसके पहले जो हमने सवाल लगाया था उसमें क्या था, दो भुजाएं दी गई थी और दोनों के बीच का कोण दिया गया था। लेकिन अब क्या है, बी सी भुजा है, ए सी भुजा है, लेकिन इसके ये बीच का कोण हमको नहीं दिया गया, दूसरे तरफ का कोण दिया गया है। तो आइए इसकी रचना करते हैं हम। तो सबसे पहले हम पांच सेंटीमीटर लंबाई का एक रेखाखंड खींचते हैं। दो से चालू करें, दो पांच सात तक जाएगा, पांच सेंटीमीटर। ये हमने पांच सेंटीमीटर लंबाई का एक रेखाखंड खींचा। ये हमारा जो रेखाखंड खींचा वो बी सी रेखाखंड खींचा है। इसकी लंबाई कितनी है, पांच सेंटीमीटर। अब हमें बिंदु बी पर समकोण बनाना है, तो समकोण की रचना इसके पहले की थी हमने।
मिलाता हुआ रेखाखंड खींच देंगे तो हमारा समकोण बन गया। अब करना क्या हमको, यहां से ये जो लंबाई दी गई सी ए की लंबाई तेरह सेंटीमीटर दी गई है, तो हम तेरह सेंटीमीटर का एक चाप लेते हैं। तो हमने तेरह सेंटीमीटर लंबाई का एक चाप लिया। अब इससे लगाएंगे बिंदु सी से, तो इसकी लंबाई काफी ज्यादा है, ये लगभग यहां पर जाके कटेगा, यहां पर। तो इस रेखाखंड को आगे बढ़ाते हैं। अब बिंदु सी से एक चाप लगाएंगे, ये दोनों चाप जहां पर काटेंगे, इसको और आगे बढ़ाना पड़ेगा थोड़ा सा, तो यहां पर काटा, इसको बिंदु ए मान लेंगे। अब यहां से मिलाता हुआ रेखाखंड खींचेंगे तो यही हमारा अभीष्ट त्रिभुज ए बी सी की रचना होगी। तो जो सी ए की लंबाई वो हमें कितनी है, तेरह सेंटीमीटर है। अगर हम पाइथागोरस की प्रमेय पढ़ेंगे तो ये जो लंबाई हमारी निकली वो बारह सेंटीमीटर निकली है। बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस, पांच का वर्ग पच्चीस, एक सौ चालीस, पच्चीस, उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर, उसका वर्गमूल तेरह सेंटीमीटर। तो यहां पर हमने जो त्रिभुजों की रचना की उसमें पहले प्रकार का त्रिभुज था कि उस त्रिभुज की तीनों भुजाएं हमको दी गई हैं, तब हमने रचना की। फिर हमने रचना की कि एक भुजा दी गई है और उस भुजा के दोनों अंत बिंदुओं से दो कोण जाते हो, यानी एक भुजा दी गई है और उन भुजाओं के किनारों पर स्थित दोनों कोण दिए गए हों, तो दूसरे प्रकार का था। फिर तीसरा प्रकार था कि हमको दो भुजाएं दी गई, एक छह सेंटीमीटर की दी गई थी, दूसरी चार दशमलव पांच सेंटीमीटर की दी गई थी, और उन दोनों भुजाओं के बीच बनने वाला कोण दिया गया हो, यानी दो भुजाएं और उनके बीच बनने वाला कोण दिया गया, तब हमने त्रिभुज की रचना की। और फिर एक रचना इस प्रकार की थी कि हमको दो भुजाएं दी गई हैं लेकिन दोनों भुजाओं के बीच का कोण नहीं दिया गया, इस बार दूसरे अंत बिंदु से हमें एक कोण दिया गया था। तो इस प्रकार हमने इस, इन त्रिभुजों की रचना की।